हाय फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है इस नए वीडियो में। इस वीडियो में बात करने वाले हैं Bihar Health Department में आई एक नई वैकेंसी के बारे में, किस प्रकार से फॉर्म को फिलअप करना है, एलिजिबिलिटी क्या है, पूरा फुल डिटेल्स मैं आपको इस वीडियो में शेयर करने वाला हूं। और साथ ही साथ मैं आपको एक फॉर्म फिलअप करके दिखाऊंगा ताकि आपको फॉर्म फिलअप करने में किसी प्रकार की मिस्टेक ना हो। तो फ्रेंड्स मैं बता दूं, राज्य स्वास्थ्य समिति बिहार में जो है वैकेंसी निकाली गई है lab technician के 222 पदों पे। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं किस प्रकार से आपको ऑफिशियली वेबसाइट पे आना है और किस प्रकार से आपको अप्लाई करना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, आप गूगल ओपन करेंगे और यहाँ पे आपको आके सर्च करना है DS HELPING. सिंपली आप सर्च करेंगे DS HELPING, आपके सामने जो एक ऑफिशियली वेबसाइट ओपन होगा D S helping forever dot com. इस यूट्यूब चैनल का जो ये ऑफिशियल वेबसाइट है इसको आपको ओपन करना है। जैसे आप यहाँ पे ओपन करेंगे तो आपके सामने जो है कुछ इस प्रकार से वेबसाइट खुल के आएगा और देख सकते हैं यहाँ पे इस वेबसाइट पर आने के बाद से आपको देखिए सबसे ऊपर में ही लाइव अपडेट्स में ही यहाँ पे दिखाई देगा SHSB lab Bihar lab technician online recruitment 2021, या आपको जो है सरकारी जॉब वाला सेक्शन में भी आपको मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए थोड़ा सा यहाँ पे नीचे आएंगे, ये देखिए यहाँ पे दो नंबर पे आपको मिल जाएगा, मतलब आपको खोजना पड़ेगा। तो यहीं में कहीं पे भी आप क्लिक कर सकते हैं, दोनों में से कहीं पे भी। अब जिसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने क्या होगा, इस प्रकार से जो है पोस्ट ओपन होगा। अब देखिए यहाँ पे जो है सारी इंफॉर्मेशन मैंने आसान भाषा में दे रखा है। इस पोस्ट का नाम है फ्रेंड्स lab technician. यहाँ पे जो आवेदन शुरू हो रहा है फ्रेंड्स 8 फरवरी से शुरू है और यहाँ पे लास्ट डेट जो है 1 मार्च 2021 तक आप आवेदन करेंगे। फी पेमेंट यहाँ पे देखिए जो कि यहाँ पे बताया गया है कि क्या है और क्वालिफिकेशन जो है रखा गया वो क्या है। देखिए सबसे पहले हम बात करेंगे फी पेमेंट की, तो मेल कैंडिडेट्स के लिए अगर वो जनरल हो, ईडब्ल्यूएस हो, बीसी हो, एमबीसी हो तो उनको पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी देना होगा। अगर वो वही फीमेल है तो उनको यहाँ पे जो ढाई सौ रुपये देना होगा। S C S T P W D Bihar domicile के अगर हैं तो वो यहाँ पे जो है ढाई सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी देंगे। और यहाँ पे S C S T P W D Bihar domicile के हैं तो यहाँ पे ढाई सौ रुपये देंगे। बाकी अदर स्टेट वाले जो है उनको भी पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी देना होगा, भले वो किसी भी कैटेगरी से आते हो। तो अदर स्टेट वाले भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। एज जो रखा गया है इक्कीस से बयालीस वर्ष रखा गया है। यहाँ पे सारी इंफॉर्मेशन दी हुई है। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स सीटों की संख्या बताई गई है, टोटल जो यहाँ पे 222 पद है और और भी जानकारी यहाँ बताई गई। जॉब लोकेशन जो होगा फ्रेंड्स यहाँ पे बिहार में ही आपको मिलेगा। यहाँ पे आप जो है स्टार रेटिंग जरूर दीजिएगा तो कि हमें मोटिवेट मिले। अब चलिए यहाँ पे जो आपको अप्लाई का लिंक मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। जिसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे आपके सामने क्या होगा, इस प्रकार से जो है पोस्ट, मतलब सबसे पहले पूछेगा, मतलब यहाँ पे अप्लाई का लिंक खुल जाएगा, आपको इस प्रकार से चूज करना है lab technician. अब देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात कि यहाँ पे कौन आवेदन कर सकता है, तो आपको यहीं से जो है नोटिफिकेशन मिल जाएगा। आप यहाँ पे नोटिफिकेशन पे क्लिक करके जो है फुल नोटिफिकेशन आप यहाँ पे निकाल सकते हैं और यहाँ से देख सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स सबसे पहले हम बात करेंगे कौन आवेदन कर सकता है।
बहुत बड़ा क्वेश्चन है। देखिए यहाँ पे जो है 222 पदों पर तो यहाँ पे बहाली निकाली गई, लेकिन यहाँ पे सैलरी जो है 12,000 है। और यहाँ पे देखिए संविदागत पद है, मतलब ये फ्रेंड्स कि आपको जो है परमानेंट नहीं है। हालांकि बिहार सरकार जो है जो भी वैकेंसी निकाल रही है आजकल, जो भी आप वैकेंसी देख लीजिए वो जो संविदा पे ही निकाल रही है, मतलब कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस। लेकिन अभी तक मतलब ये रिकॉर्ड रहा है कि बिहार सरकार जितना भी वैकेंसी निकाली उनको हटाती नहीं है, पाँच साल के लिए लेती है, लेकिन पाँच साल के बाद फिर से जो उसे बढ़ा देती है। तो आपको ध्यान देनी है, संविदागत है लेकिन आपको जो है हटाया नहीं जाता है जल्दी से, ठीक है ना। तो ये लाइफ टाइम आप मान के चलिए ये वैकेंसी रहती है। अब देखिए यहाँ पे जो क्वालिफिकेशन रखा गया है, अगर आप बारहवीं बायोलॉजी से पढ़े हैं और साथ ही साथ आपने जो है डिप्लोमा किया है मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नीशियन यानी डीएमएलटी जिसको बोलते हैं, जो खून वगैरह का जांच करते हैं लैब वाले, वही लोग यहाँ पे आवेदन करेंगे जो इस तरह की पढ़ाई किया हुआ है डिप्लोमा इन जो लेबोरेटरी टेक्नीशियन का है, तो आपको जो है डीएमएलटी कोर्स होना चाहिए और साथ ही साथ आपने जो बारहवीं तक पढ़ाई कर रखा है बायोलॉजी से, तो आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। अथवा में बोला गया है कि अगर आपने बायोलॉजी से बारहवीं क्लास किया है और साथ ही साथ आपने जो है बीएमएलटी किया है, जो मेडिकल जो bachelor in medical laboratory technician है, वो अगर आपने किया हुआ है तो भी आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो ये यहाँ पे क्वालिफिकेशन है, ये सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दी हुई है, आप एक बार अपने स्तर से जरूर पढ़ लीजिएगा। सिलेक्शन प्रोसेस भी यहाँ पे दिया हुआ है और यहाँ पे जो है बताया गया है कि आपको जो है किस प्रकार से एग्जाम होगा, किस देखिए सबसे पहले हमें बताया गया कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, 50 अंकों की यहाँ पे आपको जो है क्वेश्चन पूछे जाएंगे ऑनलाइन। और यहाँ पे देखिए जो बताया गया 0.5 marks each percentage of the marks in essential qualification. तो यहाँ पे बताया गया, आप एक बार पढ़ लीजिएगा। इंटरव्यू नहीं होगा, आपको बस एक सीबीटी पास करना है और आपकी सूची बनेगी, मेधा सूची, और उसके बाद से आपका जो है सिलेक्शन कर लिया जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं बताया गया है कि डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से वेरिफिकेशन लगेगा काउंसलिंग के समय। एक बार आप इसे इस पीडीएफ को जरूर पढ़िएगा क्योंकि यहाँ पे सिंपल लैंग्वेज में जो है लिखा गया है। चलिए आवेदन करने के लिए आपको यहीं पे क्लिक करना होगा, क्लिक है अप्लाई online form पे। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से जो है खुल के आएगा। अब यहाँ पे जो है आपको पोस्ट चूज करना है, lab technician, उसके बाद से क्वालिफिकेशन, तो दोनों में से जो आपके पास है यहाँ पे क्या करेंगे, चूज करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको जो है पूछा गया क्या आपने जो है बायोलॉजी से पढ़ाई की, आपको यस करनी है। उसके बाद से do you want to claim reservation under freedom fighter, तो यहाँ पे फ्रीडम फाइटर के अगर आप रिजर्वेशन लेना चाहते हैं यस करेंगे तो नो करेंगे। तो यहाँ पे अब आपको जो है सिटीजन ऑफ इंडिया यस करनी है। डोमिसाइल ऑफ बिहार, अगर आप डोमिसाइल बिहार के हैं तो यस करेंगे। तो यहाँ पे कैटेगरी चूज करने का आएगा। देखिए यहाँ पे जनरल ईडब्ल्यूएस, अगर आप यहाँ पे देखिए नो करते हैं तो देखते हैं क्या होता है। तो जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पे नो किया तो बोल रहा है कि आप जो है अनरिजर्व कैटेगरी में जाने जाएंगे। तो कोई भी कैटेगरी है, आप अदर स्टेट वाले हैं तो यहाँ पे अनरिजर्व हो जाएगा। यहाँ पे आपको जेंडर चूज करना है, मेल फीमेल। फिजिकली हैंडीकैप्ड है तो यहाँ पे आपको यस करना है, नहीं है तो नो करेंगे। उसके बाद से थोड़ा सा नीचे आएंगे, यहाँ पे आपको अपना नाम लिखना है, first name, middle name, last name, और यहाँ पे आपको अपना डेट ऑफ बर्थ जो है इस तरह से कैलेंडर ओपन करके अपना डेट ऑफ बर्थ सिंपली यहाँ से चूज करेंगे। जिससे यहाँ से चूज करके हटेंगे तो यहाँ पे देखिए जो है आपका एज कैलकुलेट कर देगा। आपको यहाँ पे अपना email address, again email address लिखना है, उसके बाद से मोबाइल नंबर लिखेंगे। और ये जो कैप्चा दिख रहा है, कैप्चा कोड जिस तरह से आपके सामने दिखाई देगा, बड़ा, स्मॉल, छोटा, नंबरिक, अल्फ़ाबेट, इसको लिखेंगे, इसको टिक करेंगे। उसके बाद से सबमिट एंड कंटिन्यू वाले पे क्लिक करेंगे। अब जिसे फ्रेंड्स आप यहाँ पे सबमिट करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार से आ जाएगा, रजिस्ट्रेशन वन जो है स्टेप वन कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पे आपका एप्लीकेशन नंबर है। एक बार आप इसे स्क्रीनशॉट जरूर ले लीजिएगा, मे बी आपके पास एसएमएस नहीं आता तो दिक्कत हो सकती है और आपका डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे शो करेगा, तो आप इसे नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा। उसके बाद से आपको यहाँ पे लॉग इन टू कंटिन्यू वाले पे क्लिक करना है। अब जैसे लॉग इन टू कंटिन्यू वाले पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपका जो है एप्लीकेशन नंबर पूछेगा, उसके बाद से डेट ऑफ बर्थ पूछेगा, उसके बाद से आपको जो है ये कैप्चा भरना है और लॉगिन कर लेना है। अब जैसे फ्रेंड्स यहाँ पे आप लॉगिन करेंगे, अब आपको इस प्रकार से खुल के आएगा, आपका नाम शो करेगा, आपका एप्लीकेशन नंबर शो करेगा। यहाँ पे जो आपका देखिए स्टेप दिखा रहा है कि आपने पहला स्टेप पे कंप्लीट कर लिया, आपको दूसरा स्टेप जो है पर्सनल डिटेल से क्वालिफिकेशन फिलअप करनी है, तीसरा फोटो सिग्नेचर, चौथा नंबर पर आपको प्रीव्यू आ जाएगा, आपको देखना है कि क्या आप सब चीज़ सही भरेंगे नहीं है। उसके बाद से लास्ट स्टेप आपको पेमेंट करनी है। तो यहाँ पे आपकी सारी इन्फॉर्मेशन दिखाई दे रही है, आपको थोड़ा सा नीचे आना है। नीचे आने के बाद से फ्रेंड्स आपको अपना यहाँ पे फादर नेम लिखेंगे, उसके बाद से मदर नेम लिखेंगे। यहाँ पे मैरिटल स्टेटस क्या है, अगर शादी है तो यस करेंगे, अनमैरिड है मैरिड क्या है आपको चूज करनी है। उसके बाद से अपना आधार कार्ड का नंबर लिखेंगे, आईडी प्रूफ नंबर। यहाँ पे अपना विलेज, पोस्ट, थाना दोनों में यहाँ पे लिख सकते हैं इस तरह से विलेज यहाँ पे लिख देंगे, इस तरह इधर पोस्ट लिखेंगे, यहाँ पे जो है थाना लिखेंगे। यहाँ पे अपना राज्य चूज करेंगे, किस राज्य से आप आते हैं। उसके बाद से आपका जो है डिस्ट्रिक्ट क्या है, देखिए इस तरह से खुल के आएगा। उसके बाद से यहाँ पे आपका एरिया का पिन कोड क्या है ये लिखना ही है। उसके बाद से अगर दोनों एड्रेस सेम है तो इसको टिक कर देंगे। टिक करेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, देखिए सेम सेम जो है यहाँ पे ऊपर जो लिखे हैं आप यहाँ नीचे आ जाएगा। अब आपको थोड़ा सा यहाँ पे नीचे आना है, आपको अपना क्वालिफिकेशन डिटेल्स भरनी है। जैसे मान लीजिए दसवीं क्लास का जो है कॉलेज का नाम क्या है, बोर्ड कौन सा है, कौन सा सब्जेक्ट है, पासिंग ईयर क्या है, मैक्सिमम मार्क्स कितना है। तो इस तरह से आप क्या करेंगे, अपना जो भी मार्क्स आपने दसवीं में पढ़ा है ऑटोमेटिक लिखेंगे, परसेंटेज आ जाएगा। उसी तरह से बारहवीं का डिटेल्स भरेंगे, यहाँ पे बायोलॉजी ऑलरेडी चूजन है। उसके बाद से diploma in medical laboratory technician, इसकी जानकारी यहाँ भरेंगे। उसके बाद से इसको क्या करना है, आपको एक्सेप्ट करना है। एक्सेप्ट करने के बाद से यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू वाले पे क्लिक करना है। अब जिसे फ्रेंड्स यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको जो फोटो और सिग्नेचर अपलोड करनी है, देखिए इस प्रकार से आ जाएगा। आपको चूज फाइल पे क्लिक करना है। सिंपली देखिए बहुत ईजी है, सौ से दो सौ के बी के बीच होनी चाहिए। और यहाँ पे देखिए बताया गया सिग्नेचर भी सौ से दो सौ के बी के बीच होनी चाहिए, ये डायमेंशन है। यहाँ पे आप सिंपली जो है चूज फाइल पे क्लिक करके फोटो अपना चूज करेंगे। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आपको फोटो चूज करनी है। उसके बाद से ओपन करेंगे, यहाँ पे आपको अपलोड बटन पे दिखेगा, इस पर करना है क्लिक। तो यहाँ पे देखिए बोला कि इनवैलिड, एक्चुअली क्या है, मेरा जो फोटो है वो जो है सही साइज में नहीं है, इसलिए बोल रहा है सौ से दो सौ के बी के बीच ही होनी चाहिए। और ये डायमेंशन पिक्सल दिया हुआ है, तो इस डायमेंशन में आप सेट करेंगे, उसके बाद से आपको अपलोड करनी है। तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे फोटो और सिग्नेचर को अपलोड कर लिया है। यहाँ पे देखिए इस प्रकार से मैंने अपलोड कर लिया है। आपको क्या करना है फ्रेंड्स, ये जो केबी दिख रहा है ना, केबी में नहीं बनाना है, आपको क्या करना है, ये जो डायमेंशन दे रहा है ना यहाँ पे, इस डायमेंशन में आपको जो है फिट कर लेना है। तो हाइट कितना चाहिए, वेट कितना चाहिए, तो ये डायमेंशन पिक्सल आप सेट कर लीजिएगा तो फोटो इजीली अपलोड हो जाएगा। यहाँ पे भी देखिए डायमेंशन बताया गया एक सौ चालीस बाई एक सौ साठ पिक्सल का होना चाहिए। यहाँ पे केबी जो है कुछ ज़्यादा ही लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। अब आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है।
अब जिसे आप एक क्लिक पे क्लिक करेंगे, कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, इस प्रकार से खुल के आएगा। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, अच्छे से वेरीफाई कर लेनी है कि जो, जो भी आपने डिटेल्स फिलअप किया है सब चीज़ सही है कि नहीं है। अगर इसमें कोई मिस्टेक है तो आप इसे सुधार लीजिएगा, अन्यथा क्या करेंगे, नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद से फ्रेंड्स यहाँ पे आपको टिक करना है। टिक करने के बाद से यहाँ पे आपको जो है कंटिन्यू टू पेमेंट पे क्लिक करना है। अगर आपको कोई मिस्टेक लग रहा है तो इसे आप एडिट कर सकते हैं बाद में, नहीं तो आप जो है सबमिट करने के बाद से आपको जो है सुधार करने का ऑप्शन नहीं आएगा। तो आप क्या करेंगे, कंटिन्यू टू पेमेंट पे क्लिक करके आप जो भी पेमेंट लग रहा है उसका फाइनल पेमेंट प्रिंट आउट करके रख लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स यहाँ करते हैं कंटिन्यू टू पेमेंट। आपको यहाँ पे क्या करना है, फाइनल सबमिट कर देना है। कंटिन्यू पेमेंट करके आपका जो भी पेमेंट लगेगा यहाँ पे दिखाई देगा, आपको यहाँ पे कंफर्म करनी है। उसके बाद से क्लिक टू पे पे क्लिक करके आपको जो है पेमेंट मोड पे चले जाएगा। वहां से आपको क्या करना है, पेमेंट करके उसके बाद से जो है आप क्या करेंगे, फाइनल सबमिट करके प्रिंट आउट अपने पास रख लेंगे। I hope friends आपको समझ में आ गया होगा इसी प्रकार से फॉर्म को फिलअप करना है। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में बताइएगा और वीडियो पसंद तो लाइक करेगा, अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, हमें दीजिए इजाजत और देखते रहिए DS helping forever. Thank you for watching. जय हिंद।